सस्ते मटकी से बनाए महंगा gamla या फूलदान। हेलो दोस्तों, मैं हूं नरेंद्र, दिल्ली इंडिया से। पूरी जानकारी के लिए मेरे साथ चैनल पे बने रहें। मार्केट में ये छोटी वाली मटकी 15 से 20 रुपये में आसानी से मिल जाते हैं। चाहे तो बड़े साइज़ का भी ले सकते हैं। ये कटर हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से मिल जाता है। इसी कटर से मटकी के ऊपरी हिस्से को सावधानी से काट ले। थोड़ा बहुत अनइवन रह जाए तो बाद में ठीक कर सकते हैं। आप चाहे तो ऊपरी हिस्से को नीचे चिपकाकर एक नया शेप क्रिएट कर सकते हैं। ये वॉल पुट्टी है जो किसी भी हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से सस्ते में मिल जाता है। केवल पानी मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लें। पुराने नाइफ की सहायता से मटकी के निचले हिस्से पे अप्लाई करें। नीचे से बिल्कुल गोल शेप दे। वॉल पुट्टी में केवल पानी मिलाकर एकदम सॉफ्ट और बढ़िया डो तैयार कर सकते हैं। डो बनाने का पूरा तरीका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इस डो को केवल 4 घंटे तक यूज़ कर सकते हैं, तो क्राफ्ट के लिए जितनी ज़रूरत हो उतनी ही बनाएं। वॉल पुट्टी में केवल पानी मिलाकर एक गाढ़ा घोल बना लें। मटकी के जो अनइवन एरिया रह गए हैं उन पे वॉल पुट्टी का घोल लगाएं। डो से कॉइल बनाकर मटकी के किनारे को समतल करें। मटकी के बाकी बचे हिस्से को वॉल पुट्टी के पेस्ट से कोट करें। कम से कम 2 कोट करें। इन्हें ड्राई होने दें। जैसे ही ये ड्राई हो जाते हैं, 320 नंबर के रेगमाल यानी सैंड पेपर से क्राफ्ट को फिनिश करें। जो भी डस्ट निकले उन्हें ड्राई ब्रश से समेटकर डस्टबिन में डाल दें।
वॉल पुट्टी में केवल पानी मिलाकर गाढ़ा घोल तैयार करें। क्राफ्ट के अंदर थोड़ा सा घोल डालकर चारों तरफ घुमाएं ताकि अंदर की लेयरिंग हो जाए। वॉल पुट्टी के डो से आधे इंच की चौड़ाई लंबाई आपसे जितना हो पाए मीडियम थिक शीट बना ले। किसी एक क्राफ्ट के किनारे घोल की सहायता से चिपकाकर फिनिश करें। डो से छोटे छोटे पर्ल्स बनाएं। बॉर्डर के नीचे वॉल पुट्टी के घोल की सहायता से एक लाइन से चिपकाते चले जाएं। इसके साथ ही छोटी छोटी ढेर सारी पत्तियां बनाकर ड्राई कर लें। किसी एक क्राफ्ट पे रिदम में डो की सहायता से पतले कॉइल्स बनाकर चिपका लें। हमारा क्राफ्ट कलर करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अपना मनपसंद कलर चुनें और कलर स्टार्ट कर दें। वॉल पुट्टी पे एक्रेलिक कलर बिल्कुल खिलकर आता है। एक कोट करें, ड्राई होने दें, फिर दोबारा कोट करें, अपने आप शाइनिंग आ जाती है और वार्निश की ज़रूरत नहीं पड़ती। सभी कलर्स के नाम और नंबर डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। पत्तियों को फेविकोल से चिपका लें। बीच बीच में अगर आपके पास मिरर है तो वो भी चिपका सकते हैं। ये मास्किंग टेप है, इसे हम बार बार चिपकाकर बार बार अलग भी कर सकते हैं। बॉर्डर वाले डिज़ाइन बनाने के लिए इसे क्राफ्ट पर एक पैटर्न की तरह चिपका लें। बीच वाले खुले पोर्शन पे कलर स्टार्ट कर दें। मैंने मल्टी कलर किया है, आप चाहें तो सिंगल कलर का भी कॉम्बिनेशन रख सकते हैं।
जैसे ही कलर ड्राई हो जाता है टेप को निकाल लें। ये आराम से निकल जाएंगे और नीचे का जो पोर्शन है वो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। वाइट एक्रेलिक कलर से बॉर्डर की फिर से फिनिशिंग कर लें। वाइट वाले पोर्शन पे कट मिरर लगा सकते हैं, पर ज़रूरी नहीं। इस क्राफ्ट में डायरेक्ट मिट्टी ना डालें, पहले से लगाया हुआ पौधा या फिर आर्टिफिशियल प्लांट लगाएं। तो दोस्तों, सस्ते मटकी से बना ये सुंदर सा गमले का सेट तैयार है। बस इसे घर में रखने भर की देर है। जहाँ भी रखेंगे उस जगह की खूबसूरती और बढ़ जाएगी। वॉलपुटी क्राफ्ट वाटरप्रूफ नहीं होते तो इसे इंडोर लगाएं। पानी गिर जाए तो कपड़े से पोंछ लें। वॉलपुटी क्राफ्ट बनाने से पहले डिस्क्रिप्शन में एक बार विजिट करें, वहां से समझकर सावधानियां बरतने से आपका क्राफ्ट और परफेक्ट बनेगा। वॉलपुटी क्राफ्ट सीखने के लिए ये दो ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें बेसिक जानकारी दी गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर आप सभी क्राफ्ट के ढेर सारे रील्स देख सकते हैं। इसके साथ ही फेसबुक पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। बिल्कुल आपके बजट वाले हजारों craft video अभी आने बाकी हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपका कोई भी मनपसंद वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। इसके साथ ही एक बेल आइकन है, उसे भी दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल पाए।
Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting?
आपने कीमती समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे थे मेरा चैनल craft pocket.